नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके युटूचेन इस्टेडी विद मुलेंदर पर तो फ्रेंड जैसा के आप सभी को पता है आज उत्तर परदेश हाई स्कूल और इंटरमेडियेट का रिजन्त जारी होने वाला है और मात्र दो घंटे से भी कम समय का समय रह गया है तो फ्रेंड्स जितने भी छात्रों का आज बहुष्य बनने वाला है उनके वारे में हम आप इस वीडियो में बनाने वाले हैं और उन सभी छात्रों की जो इंतिजार की जो गडिया है वो टाइम टू टाइम समाप्त होने जा रही है तो फ्रेंड्स उमीद क तो चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो फ्रेंड्स आप सभी देख पा रहे होगे यूपी बोर्ड धोजार अर्मनीज की परिक्षा हाई स्कूल और इंटरमेडियेट के 50 लाग से भी अधिक जो छातते वो परिक्षा में सामिल हुए तो और इतनी बड़ी संक्ष्य यहां जारी होने वाला है और यहां पर यहां पर आब Craio sucCS में बच्चों को सहुलियत को ध्यान में रखती होए हिंदूस्तान में यह कदम उठाया कि ताकि छात्र और छात्रायों को समय से और इस्टीक प्रिणाम हासिल हो चके तो फ्रेंड्स время में मैं आपको बताना चिंबाल है था कि कितने चात्रों ने इस बार 10 में और 12 में की परिक्षा दिये तो 58,6922 चात्र पंजी कृत होए थे हाई स्कुल में इस बार 32,00 के परिक्षावल यहाँ पर जारी होने वाला है और यहाँ पर आप देप पा रहे होंगे इंटरमेडियेट के 26,00,00 स्टुडेंट ने इस बार परिक्षा दी है तो फ्रेंड्स 58,00,00 स्टुडेंट को इस डेट का बेसरबरी से इंतरजार था और आज उनका परिणाम गोशित होने वाला है तो फ्रेंड्स आप सभी देख पा रहे होंगे कि इनकी जो परिक्षा होई थी वो हाई स्कूल की 14 दिन में और इंटरमेडियेट की 16 दिन में समाप्त हो चुकी थी तो फ्रेंड्स आज इनकी इंतिजार की सारी गढ़ियां समाप्त होने वाली है और सभी स्टुडेंट को फायदा मिलने वाला है तो फ्रेंड्स होसला बनाए रखें और अपने आप पर दहरीय रखें रिजल्ट आपका बहुत अच्छा ने वाला है तो फ्रेंड्स इतना आपको पता होने चीए कितने स्टुडेंट इस बार परिक्षा में सामिल हुए थे और कितने student का result रहेगा ये भी हम आपको बताने वाले हैं तो friends 12 बजे साड़े 12 बजे आपको हम result का update दे देंगे और जिन भी student का result नहीं खुल रहा है वो roll number और अपना board select करके comment box में type करें तो friends चलते हैं बिना किसी time for waste के मिलते हैं अगले पार्ट में तब तक के लिए जैहिंग जवारत